नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। तो दोस्तों BSTC college allotment 2024 को लेकर आप सबके लिए दोस्तों इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है। BSTC कॉलेज अलॉटमेंट 2024 को लेकर दोस्तों स्टूडियो में बात करने वाले हैं BSTC की थर्ड लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, BSTC 2024 की आज आपकी थर्ड लिस्ट को लेकर अपडेट थी। पहले ही दोस्तों अपडेट आ चुकी थी कि 16 तारीख को तीसरी लिस्ट और आखिरी लिस्ट जारी होगी और आज 16 सितंबर भी है दोस्तों, कल भी अपडेट कर दिया था। तो कैसे और कहाँ से आप लिस्ट चेक कर सकते हो, कितने नंबर कट ऑफ में गिरावट आएगी दोस्तों, और साथ में आपको कितनी तारीख तक फीस जमा करानी है, कॉलेज में रिपोर्टिंग करानी है, और जिन छात्रों को कॉलेज नहीं मिली है उनको तीन हज़ार पैसे भी जो रुपए हैं उनके वो रिफंड किए जाएंगे अकाउंट में। तो उसके लिए क्या प्रोसेस रहता है, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर कुछ आंकड़े मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए सेकंड लिस्ट जो जारी की गई थी वो पैंतीस सौ छब्बीस जो टोटल सीटें खाली बची हुई थी उसमें से सेकंड लिस्ट में तीन हज़ार छिहत्तर सीटें भर चुकी थी, यानी कि 450 सीटें अभी भी बोर्ड की तरफ से खाली हैं, जिन पर आज आपकी थर्ड लिस्ट बोर्ड जारी करेगा। तो क्या थर्ड लिस्ट आ चुकी है, कितने बजे तक आएगी, चलिए उसको लेकर बात कर लेते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पर। दोस्तों हम आ चुके हैं और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दोस्तों अलॉटमेंट लिस्ट का जो ऑप्शन है वो आ रहा है। अभी यहाँ पर सेकंड अपवर्ड का ऑप्शन लिखा हुआ है। यहाँ पर आपकी दोस्तों थर्ड राउंड लिख के आ जाएगा जैसे ही आपकी लिस्ट जारी होगी। तो अभी अगर आप देखोगे दोस्तों तो कमिंग सून बता रहा है, यानी कि लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुई है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुई, दस बजे के बाद ही आपकी लिस्ट जारी होगी या ग्यारह बजे के बाद दोपहर तक कभी भी लिस्ट आ सकती है, कोई भी टाइम फिक्स नहीं रहता है दोस्तों, कभी भी बोर्ड जारी कर देता है। तो दोस्तों आपको ग्यारह बजे तक का वेट करना होगा, उसके बाद कभी भी जारी हो सकती है। हो सकता है देर शाम तक पाँच बजे आ जाए या फिर दो बजे, एक बजे, कभी भी लिस्ट आ सकती है। अमूमन दोस्तों जो सेकंड लिस्ट आई थी पहले वो साढ़े ग्यारह बजे जारी की गई थी। जी हाँ दोस्तों, सेकंड लिस्ट बोर्ड ने जारी की थी वो साढ़े ग्यारह बजे आई थी। तो इस बार भी दोस्तों आपकी जो लिस्ट आएगी वो लगभग ग्यारह बजे के आसपास ही आएगी। थर्ड लिस्ट, लिस्ट चेक करने के लिए आपको सबसे पहले उसमें काउंसलिंग आईडी डालनी होगी। जी हाँ दोस्तों, काउंसलिंग आईडी, इसके बाद अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ। तो इस प्रकार से आप अपनी जो लिस्ट है वो चेक कर सकते हो। सिंपल प्रोसेस रहता है चेक करने के लिए। और वही अगर बात करें दोस्तों BSTC की जो थर्ड लिस्ट जारी होगी उसके बाद दोस्तों आपकी कोई भी लिस्ट जारी नहीं करेगा बोर्ड। ये आखिरी लिस्ट है क्योंकि सीटें बची नहीं है और बोर्ड ने जो अनुमानित कैलेंडर जारी किया था उसमें भी डेट को बताया था कि लिस्ट आएगी। कट ऑफ की अगर बात करें दोस्तों तो कट ऑफ ज़्यादा गिरावट नहीं होगी।
कट ऑफ़ में लगभग आपकी दोस्तों तीन नंबर से छः नंबर ही कम होगी, क्योंकि सीटें ज़्यादा है नहीं। डेढ़ लाख छात्र थे जिन्होंने काउंसलिंग कराई थी दोस्तों, उसमें से मात्र पच्चीस हज़ार नौ सौ सत्तर छात्रों को ही कॉलेज मिलने वाली है। तो लगभग अब चार सौ पचास सीटें बची हुई है, यानी कि दोस्तों साढ़े पच्चीस हज़ार से ज़्यादा छात्रों को कॉलेज मिल चुकी है। अब अगर बात करें दोस्तों, जैसे ही कॉलेज आप, आपका अलॉटमेंट आज हो जाएगा, उसके बाद आपको सत्रह तारीख तक, सत्रह तारीख से चौबीस तारीख के बीच में फ़ीस जमा करानी होगी और आपको कॉलेज बदलने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूँ, आप कॉलेज नहीं बदल सकते हैं क्योंकि अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन सिर्फ पहली जो दो लिस्ट आती है उनमें ही ऑप्शन दिया जाता है। तीसरी लिस्ट में जो जिन छात्रों को जो कॉलेज मिलेगी, चाहे वो आपके ज़िले में हो या फिर दूसरे ज़िले में हो, उसमें ही आपको एडमिशन लेना होगा। और साथ में दोस्तों आपको बता दूँ, थर्ड लिस्ट में लगभग नब्बे परसेंट छात्रों को, यानी कि साढ़े चार सौ में से नब्बे परसेंट छात्र छात्रों को दोस्तों दूसरे ज़िले में ही कॉलेज मिलने वाली है, क्योंकि पहली लिस्ट और दूसरी लिस्ट में ही अधिकतर छात्रों को उनका मनपसंद ज़िला मिल जाता है। इसके बाद तो आपको दूसरे ज़िले में ही कॉलेज मिलती है, बहुत ही कम ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको उनके नज़दीक कॉलेज मिलेगा। तो आपको उसमें कॉलेज में जाना होगा, पच्चीस तारीख तक कॉलेज में रिपोर्टिंग भी करानी है और इसके बाद दोस्तों एडमिशन स्लिप आ जाएगी आपकी पच्चीस तारीख को ही, फिर आपका एडमिशन हो जाएगा। फिर अट्ठाईस तारीख से शुरू होंगे आपके रिफंड के फॉर्म। इसके लिए आपकी रिफंड की लिंक आएगी दोस्तों, उसमें आपको फॉर्म भरना होगा, अपना बैंक अकाउंट की फ़ोटोकॉपी उसमें लगानी होगी, स्कैन कॉपी, और साथ में अपना आधार कार्ड। और आप जैसे ही आप दोस्तों आवेदन कर दोगे, पंद्रह अक्टूबर लास्ट डेट है, उसके बाद आपके पैंतालीस दिन के अंदर अकाउंट पर पैसे वापस आ जाएंगे। तो ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, लेकिन और अपडेट कर रहा हूँ जिन छात्रों को नहीं पता है, यहीं पर आपका रिफंड का ऑप्शन आएगा और उस लिंक पर क्लिक करना है, आप ई मित्र के ज़रिए भी फॉर्म भरवा सकते हैं। तो ये तो बात हो गई दोस्तों आपकी BSTC को लेकर। बाकी अगर बात करें दोस्तों BSTC की जो लिस्ट आएगी, उसके काफ़ी सारे स्टूडेंट ये कमेंट कर सर BSTC 2025 में क्या अपडेट रहेगी। तो दोस्तों आपको बता दूं, अभी तक जो BSTC 2025 में 2024 में 33 जिलों के हिसाब से अभी तक rajasthan जीके आपसे पूछी गई थी, लेकिन अब 50 जिलों के हिसाब से आएगी, तो जीके चेंज हो चुकी है, यानी कि जीके का भाग आपका बदल जाएगा। और BSTC 2025 में सीटें भी बढ़ने की संभावना है, तीन हज़ार से लेकर पाँच हज़ार के बीच में सीटें बढ़ेंगी, क्योंकि जो नए ज़िले बने हैं दोस्तों वहाँ पर कॉलेज ओपन होगी। इस साल मान्यता नहीं मिली है, लेकिन अगले साल पूरी कोशिश रहेगी कि मान्यता मिल जाएगी सरकार की तरफ से और कॉलेज की सीटें बढ़ जाएंगी। हालांकि ये ना सोचें कि अगले साल कंपटीशन कम हो जाएगा, अगले साल सीटें बढ़ेंगी तो फॉर्म भी बढ़ेंगे। तो दोस्तों तैयारी आपको अभी से करनी होगी, कम से कम टारगेट लेके चलें 420 प्लस का, तभी आपको नज़दीक और कॉलेज मिलने की संभावना यहाँ दिख रही है, क्योंकि अब पहले ऐसे नहीं रहा कि BSTC में 380 पर कॉलेज मिल जाती थी, तीन सौ चौरासी पर, लेकिन अब ऐसा नहीं है दोस्तों। अब कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई रहती है। एक तो बोर्ड की तरफ से बोनस अंक भी दिए जाते हैं, पहले नहीं मिलते थे, 24 अंक के बोनस अंक मिले हैं, इसकी वजह से भी कट ऑफ बढ़ी है।
तो दोस्तों आज लिस्ट आएगी आपकी ग्यारह बजे के बाद। लिस्ट जैसे ही जारी होती है मैं आपको लाइव आकर भी अपडेट कर दूंगा। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा। जय हिंद, वंदे भारत।